Shinde's Education Gallery, a leading name in coaching classes, announcement करने जा रहे हैं एडमिशन 2023 की। जाने माने आईआईटी गाइडेंस पॉइंट यानी शिंदेज एजुकेशन गैलरी के कोर्सेज में शामिल है 8 स्टैंडर्ड से लेकर 10 स्टैंडर्ड तक का फाउंडेशन कोर्स, साथ ही 11वीं और 12वीं बोर्ड के साथ साथ JEE Mains and Advance, NEET UG, NDA और MHT CET जैसे कोर्सेज।
कहते हैं कि अगर किसी को कोई काम करना हो तो उसके लिए समय नहीं मिलता। एक ऐसी शख्सियत जो युवाओं को शर्मसार कर दे। वरिष्ठ नागरिक धावक मुन्नालाल यादव गोंदिया शहर के रहने वाले हैं। आज उनकी उम्र लगभग 81 साल हो गई है, लेकिन आज इस उम्र में उनका दृढ़ संकल्प और दृढ़ता के साथ साथ उनका उत्साह भी उनमें भरपूर मात्रा में भर देगा। 70 से 75 साल के बाद कई लोग हाथ में छड़ी या बिस्तर लेकर लेटे रहते हैं, लेकिन गोंदिया के रहने वाले मुन्नालाल यादव आज भले ही 81 साल के हैं, लेकिन हाल ही में देहरादून में आयोजित वरिष्ठ नागरिक एथलेटिक्स प्रतियोगिता में उन्होंने गोंदिया का ही नहीं बल्कि पूरे महाराष्ट्र का नाम रोशन किया है। उन्होंने देहरादून में सीनियर दौड़ प्रतियोगिता में 3 स्वर्ण पदक जीते हैं। मुन्नालाल यादव ने दिखा दिया है कि अगर इंसान ठान ले तो उस उम्र में भी वह कुछ भी कर सकता है। वहीं युवाओं से लेकर वरिष्ठों को प्रेरणा देने का काम मुन्नालाल यादव ने किया है।
गोंदिया शहर में रहने वाले मुन्नालाल यादव एक असाधारण शख्सियत है। आज उनकी उम्र 81 साल है, लेकिन उन्होंने कुछ ऐसा मुकाम हासिल किया है जिससे इस उम्र में भी युवकों को उनकी कहानी सुनकर शर्म आ जाएगी। अगले कुछ दिनों में वह दुबई इंटरनेशनल में होने वाले सीनियर सिटीजन एथलेटिक्स प्रतियोगिता में भारत का प्रतिनिधित्व करेंगे। मुन्नालाल यादव देहरादून में आयोजित राष्ट्रीय ओपन वर्ग में उत्तराखंड राज्य के सीनियर सिटीजन एथलेटिक प्रतियोगिता में nagpur डिवीजन का प्रतिनिधित्व कर रहे हैं। स्वर्गीय महारानी महेंद्र कुमारी पूर्व सांसद स्मृति एथलेटिक है। उन्होंने एथलेटिक प्रतियोगिता में 100 मीटर, 200 मीटर और 5 किलोमीटर की स्पर्धा में भाग लेकर प्रथम स्थान प्राप्त किया है और महाराष्ट्र का नाम रोशन किया। उन्होंने इस प्रतियोगिता में 3 स्वर्ण पदक जीते हैं और दुबई में होने वाली अंतर्राष्ट्रीय स्तर की प्रतियोगिता के लिए उनका चयन हुआ है। टूर्नामेंट अक्टूबर में दुबई में आयोजित किया जाएगा।
मैं गांधी जी की वेशभूषा में जाता हूँ और बहुत अच्छा लगता है। एक गांधी जी की पहचान होती है। जब स्टेडियम वगैरह में जो बच्चे आते हैं उनसे पूछा जाता है कि तुमने गांधी जी को देखा क्या, तो वो बोलते हैं हाँ हाँ स्टेडियम में आए थे, वो गांधी जी को हमने देखा है। घर में हम सिर्फ पति पत्नी दोनों जन हैं और मतलब मेरे पास कुछ गाय हैं जिसका दूध का मैं मतलब बिक्री करता हूँ, घर घर पहुँचा देता हूँ। उसी से अपनी दाल रोटी चावल रोज़ का कमाता खाता हूँ। साइकिल तो चलाने से क्या है, सेहत बनाओ, साइकिल चलाओ और पर्यावरण बचाओ। साइकिल से तो बहुत से फ़ायदे हैं। साइकिल से कमाई भी होती है, साइकिल से मेहनत भी होती है, साइकिल से शारीरिक सुख भी रहता है।
लेकिन लोग आज के ज़माने में आलसी हो गए हैं, गाड़ी चलाना ज़्यादा पसंद करते हैं। मैं कम से कम कई जगह दौड़ चुका हूँ, दिल्ली, बम्बई, बेंगलोर, मैंगलोर, लखनऊ, पूना, थाने, औरंगाबाद, चंद्रपुर, जबलपुर, बालाघाट, गोंदिया, ऐसे बहुत सारी जगह जा चुका हूँ। और जहाँ भी गया हूँ मेडल जीत के लाया हूँ, खाली हाथ कहीं से नहीं आया। मैंने मुंबई थाने में मेरे को 42 किलोमीटर दौड़ाया गया था।
मुन्नालाल यादव एक सामान्य परिवार से है और पति पत्नी एक साथ रहते हैं। उन्होंने आज तक कई प्रतियोगिताओं में भाग लिया है, लेकिन पदक जीतना उनकी भूख को शांत नहीं कर सकता। उन्होंने उम्मीद जताई है कि विजेताओं को नकद राशि दी जानी चाहिए ताकि कम से कम इन नकदी से यात्रा खर्च पूरा किया जा सके। ऐसा अफसोस मुन्नालाल यादव ने बोलते हुए जताया है। आज मुन्नालाल यादव अपना और अपनी पत्नी का भरण पोषण करने के लिए गाय का दूध बेचते हैं। उन्होंने सरकार से ये मांग की है कि सरकार को वरिष्ठ धावकों के लिए कुछ वजीफा देना चाहिए ताकि उनकी आजीविका और प्रतियोगिता में आने जाने की समस्या हल हो जाए।
देहरादून में नेशनल था, उसमें मतलब 80 से ऊपर वाले भी लोग आए थे और मेरा 80 के ऊपर में था, 80 से 85 वालों के साथ में, उसमें करीब 8-10 लोग थे। उसमें मेरा पहला नंबर आया, 100 मीटर में पहला आया, 200 मीटर में पहला आया और 5000 किलोमीटर में भी पहला नंबर आया। इंटरनेशनल के लिए नंबर लगा है और मुझे दुबई जाने का है और ये 27, 28 और 29 अक्टूबर को वहाँ पे ये प्रोग्राम होने जा रहा है। करीब 80 से 85 मेडल तो हो चुके हैं, उससे जाने को समय नहीं मिला, नहीं तो काफ़ी अभी तक 300-400 भी जमा हो जाते, लेकिन स्थिति ऐसी थी कि नहीं जा पाता। दौड़ने के लिए जब जाते हैं तो हमको कम से कम वहाँ जो पहला, दूसरा, तीसरा नंबर आता है उनको कम से कम कुछ राशि देना चाहिए जिससे उसके आने जाने का खर्चा भी निकल जाए। ये सिर्फ मेडल देने से कुछ नहीं होता है। मेडल ले जाते हैं, उसमें सिर्फ मेडल से नाम रहता है, लेकिन कुछ राशि मिल जाए। या इतना दौड़ने के बाद, आज मैं 67 साल से मेहनत कर रहा हूँ और दौड़ लगाता हूँ, जहाँ भी जाता हूँ सफलता पाता हूँ, लेकिन मेरे पास ऐसा कोई साधन नहीं है कि जिससे मेरा बुढ़ापा आगे का कटे। कोई रास्ता नहीं है, कोई साधन नहीं है। अभी मेरे हाथ पैर चल रहे हैं तो इसलिए कुछ कमा लेता हूँ, कल चल के मेरी स्थिति क्या होगी ये तो आप लोग समझ सकते हैं। मेरी गुजारिश है कि कम से कम सरकार से हर बुजुर्ग लोगों को इसके लिए मदद मिलना चाहिए।
INBCN news के लिए गोंदिया से अभिषेक भटनागर की रिपोर्ट। महज कोचिंग ही नहीं, शिंदेज एजुकेशन गैलरी में आपकी सुविधा के लिए उपलब्ध है स्कूलिंग, हॉस्टल और मेस जैसी सुविधाएं भी, ओनली एट रीजनेबल फीस। हमारी ब्रांच अब उपलब्ध है महल, रेशिमबाग और छापरू नगर में भी। तो करियर का महत्वपूर्ण निर्णय लेने से पहले शिंदेज एजुकेशन गैलरी में एक बार विजिट जरूर करें, जहां आपको मिलेगी सक्सेस की पूरी guarantee. For more details and registration, please contact to Dr. Madhuri Shinde on 888 888 3436 पर।